पीवीसी पाइप्स यानि पॉलिविनाइल क्लोराइड पाइप्स इनका इस्तमाल आम तोर पर कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री, इलेक्ट्रिकल एक्टिविटीज और इरिगेशन में होता है पीवीसी पाइप्स अलग-अलग साइज, कलर और क्वालिटी के होते हैं जिनकी मार्केट में बहुत जादा डिमांड है अगर आप भी पॉलिविनाइल क्लोराइड पाइप यानि पीवीसी पाइप मेनफेक्चरिंग यूनिट की शिरुवात करना चाहते हैं तो पीवीसी पाइप्स मेनफेक्चरिंग सेटप के लिए आपको कितने एरिया, raw material, machinery, manpower और investment की आवशकता होगी इन सब की जानकारी लेकर आज आयाईडी आया है पीवीसी पाइप मेकिंग बिजनस पर एक industrial documentary चलिए सबसे पहरे जान लेते हैं इनकी मशीन डियों के बारे में इस बिजनस को शुरू करने के लिए आपको जिन जिन मशीनों की जरुवत होगी वो हैं High Speed Mixer Machine, Rigid Extruder Machine, Grinder, Granulates Extruder Machine and Different Kind of Dyes, Raw Material PVC Pipes बनाने का बिजनस शुरू करने के लिए आपको जिन Raw Materials की जरुवत होगी वो हैं PVC Resin, Calcium Cloride, DOP, P-Wax, OnePack, CPE, Optical Brightener, Exectra सत्यनरायन गोतम भगवती Plastic and Agriculture Industry यह काम मैंने सन 2005 में स्टार्ट किया परतेक वरक इसमें अलग-अलग तरिके से काम करता है इसमें इंजिनियर की भी जरूत पड़ती है इसके अंदर accounts की भी जरूत पड़ती है skilled India के अंदर इसके अंदर unskilled labor की भी जरूत पड़ती है स्किल्ड लेबर की विजरूत पड़ती है इस प्लानिंग के साथ मैंने इस काम को सुरू किया था आज तो कभी इस देश के अंदर लोहे का पानी के जो पाइप थे जो हमारे घरों में लगते हैं बात्रूनों के अंदर वो लोहे के पाइप से हमारी फीटिंग होती थी आज उसको दुबारा से पीवी सी ने एक जगह ले ली है जो पीवी सी है वो कभी गलती नहीं है जिस प हमारे लोहे का पाइप होता है उसके अंदर अर्थ हो सकता है पीवी सी पाइप से अर्थ नहीं होता और इसके लॉंग लाइफ है यह पाइप कभी गलता नहीं है यह जैसा हम डालते है एज़िटी जी रहता है एरिया पीवी सी पाइप मेनिफेक्शनिंग यूनिट स्टार करने के लिए आपको कम से कम 1500 स्क्वेर फीट से लेकर 1800 स्क्वेर फीट एरिया की अवश्यक्ता होगी मैन पावर इस बिजनस स्टार्ट अप के लिए आपको 8 से 10 लोगों की जरुत होगी जिसमें 3 से 4 स्किल्ट, 4 से 5 अंस्किल्ट और एक सूपर्वाइजर हो सकते हैं इलेक्ट्रिसिटी, इस बिजनस को शुरू करने के लिए आपको लगभग 40 से 45 किलोवाट इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन की अवश्यक्ता होगी चलिए अब जान लेते हैं पीवीसी पाइप मेकिंग प्रोसेस के बारे में पीवीसी पाइप बनाने के लिए सबसे पहले रौ मटीरियल को मिक्स करके एक मिक्शर तयार किया जाता है ध्यान देने वाली बात है कि अगर आपको पीवीसी पाइप में कोई रंग चाहिए तो इसी मिक्शर में डिजायर पिगमेंट एड़ कर सकते हैं उसके बाद उस मिक्शर को पीवीसी ग्रेन्विल्स मशीन में डाला जाता है इस प्रोसेस में मशीन उस मिक्शर को पाउडर से दाने के रूप में तबदील कर देती है और अब दानों को पीवीसी एक्स्टूडर मशीन में डाला जाता है जहां वो दाने पूरी तरह मेल्ट होकर लिकुफाइड हो जाते हैं अब अगले स्टेप में मशीन के अंदर लगी पाइप की डिजायर डायमिटर एक्स्टूडर से पाइप को निकालती है जो तुरन थंडा होने के लिए वर्टर बेट से होकर गुजरता है अब तयार पाइप को अलग-अलग साइज में काट लिया जाता है पाइप काटने के बाद फिर उसकी क्वालिटी की जाच की जाती है एक बार जाच हो जाए तो आप इसे अच्छी तरह पैक करके मार्किट में सप्लाई कर सकते हैं अब आपको बताते हैं कि इस बिजनस को शुरू करने के लिए आपकी इंवेस्टमेंट क्या होनी चाहिए अगर आप सिंगल स्क्रू मशीन से PVC पाइप मैनिफेक्शनिंग यूनिट स्टार्ट कर रहे हैं तो इस मशीन की सेटप कॉस्ट लग-भग 22-25 लाग होगी जिसकी कपैसिटी 50 केजी पर आरकी होगी वहीं वरकिंग कैपिटल मिला कर आप इस यूनिट को 38 से 40 लाग रुपे की इंवेस्टमेंट के साथ शुरू कर सकते हैं आप मशीन की कैपिसिटी और प्रोड़क की क्वालिटी के एकॉर्डिंग अपनी इंवेस्टमेंट को बढ़ा सकते हैं अब प्रोड़क्शन और सेलिंग के बाद अगर बात करें उसके प्रोफिट की तो 50 केजी पर आरकी प्रोड़क्शन की स्पीड के साथ PVC पाइप की मशीन 8 घंटों की शिफ्ट में करीब 400 किलो का प्रोड़क्शन कर सकती है एक केजी प्रोड़क को बनाने की कॉस्ट अप्रोक्स सतर से पच्छतर रुपए और उसकी मार्केट में सेल वैल्यू करीब 95 से 110 रुपए हो सकती है इस एक दिन में लगभग 10,000 रुपए तक का प्रोफिट कमा सकते हैं अगर आपको PVC पाइप मेनफेक्शिंग यूनिट को शुरू करने के लिए किसी भी एक्सपर्ट एडवाइज या गाइडेंस की ज़रुवत है तो आप हमारे कॉंटाइक नमबर 76076 5555 55740 873333 और इमेल support at iid.org.in के थुरू संपर्क कर सकते हैं साथ ही आप हमारी वेबसाइट www.iid.org.in पर भी विजिट कर अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं